हेलो वेलकम टो अडिसर डिज्टाल लान्निंग आज जी आमें एट क्लास इंग्डिस बोई रो जग्दिस चंद्र बोस रो पोस्ट रोटिंट को करीबा पुर्बा वीडियो रे आमें इए विच्वेटिक भुलावरे पुजीतिलो एवं तरा कुश्च्चानिस को करतिलो ज ट्याहे सक्रिप्स ल लेंक देंग्टी आएँ छोंऑ जाए देखिञ लोगँ तो छाल ही श्टार्ठ करीवाए फृत बोस्ट में कोई चि मेल इस ता व्राड़ मेंार्ड इद्डियो रोड़ दे नेक्स्ट देची एलिमेंटरी, एलिमेंटरी मिन्स प्राथमी को सिख्या तरला तर मिनिंग कोण हो वो प्राइमेरी ता प्रदेची एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट मिन्स बोईगानी को परिख्या तरतर मिनिंग कर अब साइन्टिफिक टेस्ट और ट्राइल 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 सम्बेदन शिड़ तार मिनिंग कण अब स्वाइंग रियाक्षन और रेस्पन्स टू सो त्यापर उची स्टीमूलस स्टीमूलस मिन्स उद्धिपन प्रकास करिवे तार मिनिंग उची सम्थिंग देट कैसेस रियाक्षन नेक्स्ट होची भेरियस भेरियस मिन्स प्रकार तार इंगलिस मिनिंग कण होब सेभेरान डिफरेंट तावरे नेक्स्ट होची भर्नाकुलर भर्नाकुलर मीन्स कणा मात्रु हसा तालो तारो मीनिंग कणा होब the language spoken in particular area regional language तावरे होची external external मीन्स by हो of outside तावरे नेक्स्ट कण कईची read the following sentence निम्ना लिखता बाक्योटी को पढ़ो he wrote two very famous book से दोईटी पुस्त को लेखी थिले response in the living and non-living गटी होची response in the living and non-living और्नाटी होची the nervous mechanism of plants the verb rot is used in its second form or past form rot to state that the writer of the book is not alive क्रिया पोदो रोट एठार second form बा past form में वेभार होईची कारणा बोहीर लेखो को जीबी तो नाहांती एठार लेखो को जीबी तो नाहांती सेथिपाइम भार्बटी past form लो वेभार होईची अर वेखो नाहांती सेथिपाइम न्यूमीते सेथिपाइम प्रतिभाराय शिडापदम लखी थिले इन दीज सेंटेंस वी फाइड दे प्रेजेंट पार्फेक्ट फोर्म अव दे भार्व राइट है प्लोस रिटेंट सोज देड दा अत्थर और राइटर इस एलाइब एई सेंटेंस टी प्रेजेंट पार्फेक्ट र लखाईची प्रेजेंट पार्फेक्ट र अब सुत्र काण सब्जेट हैज और हैव भार्व थाड फोर्म एटी सब्जेट रुजी प्रतिभाराय ता प्रेची हैज ता प्रेची भार्व थाड फोर्म रिटेन ताले भार्वर स्फास्ट फर्ब कॉना राइट रोट रिटेन एठारे भार्व कायेंगी प्रेजन्ट पार्फेक्ट फर्म हीची कारण एठारे लेखोको जिबीत आचनती रिड़ दा फोलाउंग सेंटेंज उजिं Harvard in its right फॉर्म पास्ट सिंफल रोट और प्रेजन्ट पार्फेक्ट हेज रीटेन एटीजी सेंटेंस दियाएची ताकू तुम्हे मने पास्ट सिंपुल रोट होगो किमब प्रेजन पर्फेक्ट हेज रिटेन होगो ताह तुम्हे लखीवो फास्ट कणोची जबाहलन नहरू राइड दिस्कोबरी ओफ इंडिया एटाल ब्रेकेटर ची नोट एलाइड कराण एठाल राइड और जिबी तो नहांती ताल भार्वटी कोग फार्म रे होबो पास्ट फार्म रे ताल एंसर कणोबो जबाहलन नहरू रोट दिस्कोबरी ओफ इंडिया ताल एठाल एठाल ब्रेकेटर ची नोट एलाइड और एठाल राइड जिबी तो नहांती ताले पास्ट फोर्मरे होबो गोपिनात महान्ती रोड़ दा पराजो तापर आइब भीर कॉन देची सारोण दास राइड दा ओडिया महा भाणतो आड़ा ब्रेकेटर कॉन अची NOT alive पुनी सेहीं पास्ट फोर्मरे होबो सारण दास रोड दा ओडिया महावारत तापर भी कुण कोईची चेतन भगत राइट फ़ाट योंग इंडिया वाण्स ब्रेकेट कुण देची एल लाइब ताले एठारे राइटो जिबीत अचन्ती ताले क्यों फोर्मिन होब प्रेजन पारफेक्ट ताले एठार काणवा चेतन भगत वाट योंग इंडिया वाण्स तापर काण देची राइट एठार टू दा फोर्मिन कुष्चेन तोले जों कुष्चेन उडिका देची तारा एठार एठार लखो कुष्चेन नमर वाण काईची वाज जग्दिश्चंद्र वाज जग्दिश्चंद्र वाज की तारा एठार एठार वाज जग्दिश्चंद्र वाज वाज ए प्रमिनेंट साइन्टिस्ट अप द वाल्ड जग्दिश्चंद्र वाज दोनियार जणे बिसिष्ट वाईगानिको थिले तापर नेक्स्ट कॉन कोईची, what is the finding of his experiment? तांकर परिख्यन रो संधान कॉन तर एंसर कॉन वा, he proved by experimentation that both animals and plants share much in common plants are also sensitive to heat, cold, light and noise, etc. से परिख्यन दर प्रमान करिथिले जे साथरन उद्विद गुडि करे उख्यों प्राणी एबं उद्विद अधिको अंसी दर करंती, उत्तापो, थंडा, अलको, एबं, नएज प्रतिमध्य संबेदन सिड़ कुस्ट्यन नमबर थ्री, what is the crescograph used for? एक क्रेश्को ग्राफ कौन पाइबे भूरत हुए? पराणसरोंची, crescograph is used for the purpose of testing sensitiveness animals and plants. संबेदन सिड़ प्राणी एबं उद्विद गुडिको परिख्या करिया पाइबं, क्रेश्को ग्राफ यूज हुए. कुस्ट्यन नमबर आई भी, name the books he wrote. से लेखी तिया पुष्टक गुडिकर नाम काण। तार एंसरोंची, his two famous books are तांकर दूइटी प्रसिध पुष्टक हेऊची, गट्टी हेऊची, response in the living and non-living, जीबन तयबं अणजीबरे प्रतिक्रिया, सेकेंटी हुची, the nervous mechanism of plants, उद्वीद अगुडिकर स्नायो प्रणाली, ता प्रकॉन देची, फिलिन दा बायोडाटा अब जगदिश्चंद्र बोस गीभेन बिलो, तोड़े देएथेवा जगदिश्चंद्र बोस करो, एही बायोडाटा को फिल अब करो, फासकाना देची, नेम ना कोण, अकोण प्रोफेस्न कोण, बर्थप्लेस, से क्यों स्थाननरे जन्म ग्राण करथें, डेट औब बार्थ, यांकोण जन्म तारिकों केबे, प्राईमेरी एजुकेशन, से प्राईमेरी एजुकेशन के ऊटी करथें, educational institution attended name subject से कौन कौन पड़ी थिले एबं के उठी पड़ी थिले language knowledge से क्यों क्यों भाइसा जानी थिले experimented on से कहा उपरे परिखन कर थिले books ही road से क्यों क्यों पुष्टो का लखी थिले the year office passing एबं से क्यों मुर्तिवरान कर थिले जब रथो में कौन अची name तांका ना कौन जगदिस तंद्र बस profession तांका प्रोफेशन कौन सेजन साइन्टिस्ट birthplace बर्थप्लेस कौन होब मायमेन सिंग नाउ इन बंगलादेस जोटा की यवे बंगलादेस रे अच्छी date of birth तांका date of birth के वे थार्टी नभेंबर 1858 primary education फ्रमे भार्ना कॉलार स्कूल educational institution attended name कण कलकटा इनवर्सिटी subject कंथला फिजिक्स name Cambridge university subject कंथला ब्सी डिग्री इन फिजिक्स ताप्र देची language knowledge चेक्यों क्यों भाइसा जाने थे ले बंगली English experimented on वनवा बोथ एनिमल्स और प्लांस ताप्र देची books he wrote चेक्यों देविटी पुस्तकर रचना करते ले प्रथमाड़वची response in the living and non-living second देविटी दा नर्फोस मेकानेजी ताप्र देची दा यार ओफिस पासिंग एवे सकेवे मृत्ती परण करते ले 1937 ताप्र देची write a paragraph on sir जगदिश्चंद्र बोष using the information from the by data you have already filled in तुम्हे पुरबरु पुरण करते हा by data तत्थेरू सुचन बेभर करी sir जगदिश्चंद्र बोष को अपुर एक पाराग्राफ लखा पन्नेखिवास sir जगदिश्चंद्र बोष was an Indian scientist जगदिश्चंद्र बोष जने भारतिय वईगानिको he was born in 30 November 1858 30 November 1858 30 November 1858 जल्मग्रहन करी थिले he completed his primary education from भार्नाकुल और स्कूल he studied physics in Calcutta University and got his B.S.C. degree from Cambridge University he knew both Bengali and English he experimented on animals and plants से प्राणी एबं उद्वीदे उपरे परिखना कर थिले he wrote two books such as Response in the Living and Non-Living The Nervous Mechanism से दूईटी पुस्तो का लखी थिले जिबन तो एबं अनजिवी का मधरे प्रतिक्रिया जित्याटी होईची स्नेयो जांतरी कोता he proved that plants like animals are sensitive to cold, heat, light, noise and other things से प्रामाण कर देवकर जांतरी जे पसुपरी उद्वीद, सित, उत्ताप, आलक, सब्द एब अन्यान ने अंग प्रति सम्बेदना शिलो These have definite impact on plants उद्वीदे उपरे अगुडी कर निश्चित प्रभाव पडि थे he passed away in 1937 से उने सस्वाइं तरी समसे रे मुद्टी बरण कर थे ले I hope विसेट को खलो आवरे बुझीवा सेथा तारा पोस्ट ट्रीडिंग टीको खलो आवरे बुझीपर थे वो एई भडी वीडियो आको देखिया पें ये चनान को लाइक, से आरे भूंग, सस्क्राइब करन तो थेंक यू